दोस्तों, कोई फार्मर भाई अगर cooling pad में pipe लगाए तो अगर जिनका सेट बड़ा नहीं है तो वो एक इंच का पीवीसी pipe इस्तेमाल कर सकते हैं। किंतु जिनके सेट बड़े हैं तो वो एक इंच के पीवीसी pipe कभी नहीं लगाएँ। वो आधा इंच के पीवीसी pipe लगाए। उसका कारण ये है कि इनमें जो प्रेशर, जो ये जो गैप बनी हुई है, जो छे, जो होल बने हुए हैं, इनमें से क्या है कि पानी जब भी फ्लो होता है तो प्रेशर से नहीं जाएगा। प्रेशर से नहीं जाएगा तो फिर cooling pad हमारे प्रॉपर तरीके से गीले नहीं हो पाएँगे। तो इसके कारण जो हमको टेम्परेचर जो कंट्रोल करना है उस प्रकार से टेम्परेचर कंट्रोल नहीं हो पाएगा। इसलिए अगर बड़ा सेट है तो आधा इंच के ही पीवीसी pipe इस्तेमाल करें, और अगर छोटे सेट हैं, जैसे मान लो तीस फीट चालीस फीट cooling pad लगा हुआ है, तो आप एक इंच एक इंच या फिर पौन इंच के भी पीवीसी pipe लगा सकते हैं। अगर आपको इस प्रकार की समस्या बार बार अगर फेस नहीं करनी तो इसका भी एक अच्छा उपाय है कि आप जीआई का आधा इंच का जीआई pipe लें और उसमें परमानेंटली इसे इस प्रकार से ये इस प्रकार से होल करवा लें इतनी इतनी डिस्टेंस पे, और लास्ट में इस प्रकार से कपलर लगा दें और वही cooling पेन पेड के अंदर इंस्टॉल कर दें, तो आपको जो है बार बार की जो समस्या है वो समस्या नहीं आएगी। क्योंकि दोस्तों मैंने 2020 में सेट को बनाया था तो मुझे नहीं पता था कि इस प्रकार की समस्याएँ आएगी, क्योंकि पहली बार पूरा काम हो रहा था। तो अब ये समस्या झेलते झेलते मुझे करीब एक साल पूरा हो गया और लगभग हर बैच या दूसरी बैच में ये वाली समस्या आ जाती है। तो इसका जो स्थायी जो है सॉल्यूशन वो यही है कि इसमें आप जीआई के pipe या फिर एमएस के pipe भी लगा सकते हैं, बट एमएस के pipe भी सड़ जाएँगे एक, एक साल या दो साल के बाद में, इसलिए आप जीआई का pipe इस्तेमाल करें और परमानेंटली जो है ये समस्या है इसको आप सूट आउट कर सकते हैं। दोस्तों मेरा उद्देश्य ये है कि मैंने जो गलतियाँ की है पिछले सेट बनाने में या मटेरियल परचेस करने में, वो गलतियाँ आप ना करें, इसलिए मैं हर एक चीज़ का एक वीडियो बना के और आपको शेयर करता हूँ।